बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो Mayawati ने कहा है कि Haryana में दलितों, मजदूरों और कमजोर वर्ग के लोगों का इतने साल में विकास नहीं हुआ। कांग्रेस और भाजपा की मिलीभगत से सरकारी नौकरी में अनुसूचित जाति के कर्मचारियों की पदोन्नति में आरक्षण को प्रभावहीन बना दिया गया। उन्होंने कहा कि दलितों को आरक्षण का ठीक से लाभ नहीं मिल रहा है। भाजपा पूंजीपतियों को लाभ पहुंचा रही है। Mayawati बुधवार को रादौर में पार्टी प्रत्याशी महिपाल सिंह के पक्ष में जनसभा को संबोधित कर रही थी। Mayawati ने कहा है कि बसपा नारेबाजी में यकीन नहीं रखती। बीजेपी ने सत्ता में आने से पहले बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया था, जो आज तक हकीकत में नहीं बदला। किसी गरीब को मकान नहीं दिया। Haryana में काफी सरकारी जमीन खाली पड़ी है, इसलिए उस पर यूपी की तर्ज पर तीन एकड़ के पट्टे काट कर गरीब लोगों को दिए जाएंगे। पिछला विधानसभा चुनाव बसपा ने इनेलो के साथ मिलकर लड़ा था। इसके बाद इनेलो से अलग होकर दुष्यंत चौटाला की अगुवाई वाली जननायक जनता पार्टी जेजेपी के साथ बसपा ने अगस्त में गठबंधन का ऐलान किया। लेकिन एक महीने के भीतर ही जेजेपी से गठबंधन तोड़कर Mayawati ने अपने बलबूते चुनाव लड़ने का फैसला किया। अब जबकि मतदान में गिने चुने पांच दिन रह गए हैं तो बुधवार को Mayawati यहां पार्टी उम्मीदवारों के लिए चुनाव प्रचार करने Haryana आई है। यमुनानगर के रादौर में Mayawati महिपाल सिंह के पक्ष में जनसभा को संबोधित करने के बाद उन्होंने पानीपत में रैली को संबोधित किया।